आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, आज के क्वेश्चन में हमसे ये पूछा गया है कि Nervous system और endocrine system जो होते हैं दोनों वर्क करते हैं कोऑर्डिनेशन के साथ एक दूसरे के। हमें बताना है कि दोनों के बीच में सिग्निफिकेंट डिफरेंस क्या होता है दोनों सिस्टम के बीच में। तो अगर हम बात करें दोनों सिस्टम की, तो दोनों सिस्टम कोऑर्डिनेशन में वर्क करते हैं, ये तो हमें पता ही है, ठीक है। तो दोनों सिस्टम क्या कैसे वर्क करेंगे, कोऑर्डिनेशन में करेंगे, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि हमारी बॉडी की जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो इंटीग्रेट हो सके और हमारी बॉडी की जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं, अलग वेरियस एक्टिविटीज़ होती हैं हमारी बॉडी के अंदर, वो क्या हो सके, कंट्रोल हो सके, ठीक है। अब अगर हम बात करें कि इनके बीच का मेन डिफरेंस क्या होता है, ये दोनों एक दूसरे से अलग क्यों होते हैं, दोनों अलग-अलग क्यों होते हैं, एक क्यों नहीं होता है, ऐसा इसलिए होता है because जो नर्व इम्पल्सेस होती हैं, that nerve impulses वो क्या होती हैं, रैपिड होती हैं, ऑब्वियसली जल्दी होंगी, फास्ट करती हैं, और वो यूजुअली हम कह सकते हैं रैपिड हैं तो शॉर्ट ड्यूरेशन में हो जाएंगी, ठीक है, शॉर्ट ड्यूरेशन लेंगी, कम टाइम में वो हो जाएंगी। वेयरएज अगर हम बात करें Nervous system के अंदर तो ये ऐसा हो जाता है कि जो नर्व इम्पल्स होंगी वो रैपिड होगी और शॉर्ट ड्यूरेशन देती हैं, ठीक है। वेयरएज अगर हम बात करें endocrine की, तो endocrine system के अंदर क्या होता है, endocrine system के अंदर हार्मोन का एक्शन होता है। तो ये जो हार्मोनल एक्शन होता है ये रैपिड नहीं होता है, ये क्या होता है, बहुत ज़्यादा स्लो होता है और ये ज़्यादा टाइम लेता है। तो यही डिफरेंस होता है Nervous system और endocrine system के अंदर।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।